Hello and welcome to the lecture series of plant pathology. और plant pathology के इस लेक्चर में हम दो डिजीज़ेस के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें से पहली है false smut और दूसरी है Brown spot disease. ये दोनों ही rice प्लांट की डिजीज़ है और फंगल डिजीज़ेज़ हैं। हम इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम सबसे पहले सिम्टम के बारे में देखेंगे, उसके बाद फिर इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है, किस वजह से ये डिजीज़ हो रही है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, और फिर डिजीज़ साइकिल कैसे परपेचुएट करती है एक सीज़न से दूसरे सीज़न में, और फाइनली इसको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, इन सब एस्पेक्ट्स में हम डिस्कस करने वाले हैं इस लेक्चर में। तो सबसे पहले शुरू करते हैं false smut of rice के बारे में। False smut को कॉमनली हल्दी रोग, कंडुआ रोग या गंडुआ रोग के नाम से जाना जाता है। बहुत ही कॉमन डिजीज़ है नॉर्दर्न इंडिया में, इसमें बेसिकली उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश रीजन में। अगर हम बात करें स्मट की, false smut में स्मट is a symptom और smut is defined as the dirty mass of spore which is actually converted grain. Healthy grain जब फंगस से इन्फेक्ट हो जाता है तो पूरा का पूरा ग्रेन फंगस के थ्रू यूटिलाइज कर लिया जाता है एज अ फूड मटेरियल, और फिर फंगस अपना रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर या स्पोर बनाता है और एक डर्टी मास में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम स्मट कहते हैं। स्मट की अगर हम बात करें तो स्मट बेसिकली फंगस का एक ग्रुप है, ऑर्डर है अस्टिलेजिनेल्स, और उसमें अस्टिलेगो जीनस है। अस्टिलेगो की वजह से अगर डिजीज़ काज हो रही है और उसमें ग्रेन डर्टी मास में कन्वर्ट हो जा रहा है तो उसको स्मट कहते हैं। लेकिन अगर डिजीज़ हो किसी प्लांट में, किसी सीरियल प्लांट में, जैसे rice की हम बात कर रहे हैं, और उसमें भी पूरा का पूरा मास, ग्रेन का मास कन्वर्ट हो जाए डर्टी मास ऑफ स्पोर में, but the fungus does not belong to the Ustilago और अस्टिलेजिनेल्स, उसके अलावा किसी और ग्रुप को अगर ये बिलोंग करे तो चूंकि है तो स्मट बट अस्टिलेगो को बिलोंग नहीं कर रहा, इसलिए हम इसको false smut के नाम से जानते हैं। अगर हम बात करें false smut of rice की, तो disease is caused by a fungus Ustilaginoidea virens. तो सबसे पहले हम इसके सिम्टम के बारे में बात कर लेते हैं कि कैसे हम इसको हल्दी रोग या कंडुआ रोग या false smut of rice को आइडेंटिफाई करेंगे। Rice grains are transform in the form of smut ball. इसके पहले की स्लाइड में भी आपने देखा, और यहाँ पे भी ग्रेन की जगह पे these are grains and these are the converted grain. इसमें कहीं पे येलो कलर है, कहीं पे लाइट येलो है, कहीं पे डार्क येलो है, ब्राउन की तरफ मूव कर जा रहा है, यहाँ पे ग्रीन कलर का है। तो ये सारे ही सिम्टम्स हैं। इसमें पूरा का पूरा rice का ग्रेन कन्वर्ट हो जाता है इस स्मट बॉल में। सबसे कॉमन और टिपिकल सिम्टम ये येलो कलर का होता है, इसलिए इसको हल्दी रोग भी कहते हैं, कडुआ रोग या गंडुआ रोग भी कहते हैं। इसको मूव करने पे, हिलाने पे आप देखेंगे इसके स्मट के स्पोर उड़ते हैं। इसको एक अलग वीडियो में कवर किया हुआ है, उसको आप ज़रूर देखें।
शुरुआत होती है तो दो चार ग्रेन ही अफेक्टेड होते हैं, बाद में धीरे धीरे होता क्या है, पूरा का पूरा पूरे पैनिकल में जितने भी ग्रेन्स होते हैं सब अफेक्टेड हो जाते हैं। और शुरुआत में जब ये डिजीज़ डेवलप होती है तो rice के जो ग्रेन हैं, rice के ग्रेन जब कन्वर्ट होते हैं स्पोर मास में तो उसके ऊपर एक पतली सी थिन मेम्ब्रेन होती है। At maturity smut ball burst, बाद में ये रप्चर कर जाता है और सारे के सारे क्लमाइडोस्पोर्स डिस्पर्स कर जाते हैं, हवा में उड़ते रहते हैं। As chlamydospore develop, smut ball become orange colored, which later on become yellowish green colored and finally turn green, greenish brown colored. इस फोटोग्राफ में आप आसानी से देख सकते हैं। इसको हम इरेज कर दें सारे इंक को। यहाँ पे शुरुआत में आप देखेंगे येलो कलर का है, येलो कलर के बाद फिर ये डार्क ब्राउन होना शुरू हो जाता है, इसमें आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर ये ग्रीन होना शुरू हो जाता है। जैसे जैसे स्पोर्स मैच्योर होते हैं, क्लमाइडोस्पोर्स होते हैं, क्लमाइडोस्पोर जैसे जैसे मैच्योर होते हैं उनका कलर चेंज होता है और फाइनली ग्रीन होते हैं। और लास्ट में आप देखेंगे जब rice के सीज़न का एंड होता है तो ये ब्लैक कलर के हो जाते हैं। तो अलग-अलग स्टेज पे अलग-अलग इनका कलर होता है। एकदम शुरुआत होती है तो वाइट कलर के होते हैं, वाइट से फिर येलो, येलो से ग्रीन, ग्रीन से ब्राउन, ब्राउन से ब्लैक। ये इसकी सीरीज़ है। फिर हम बात कर लेते हैं इसके कॉजल ऑर्गेनिज्म के बारे में। कॉजल ऑर्गेनिज्म मैंने पहले ही बताया, it is caused by a fungus Ustilaginoidea virens, और अस्टिलाजिनाइडिया वायरेंस डिटोरोमाइकोटिना को बिलोंग करता है। बट बाद में जब इसकी परफेक्ट स्टेज की डिस्कवरी हुई, परफेक्ट स्टेज का मतलब जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पता चले, सेक्सुअल स्टेज को, सेक्सुअल साइकिल को परफेक्ट स्टेज बोलते हैं, और तब इसको एस्कोमाइकोटिना में रख दिया गया और इसका नाम विलोसिक्लेवा वायरेंस रखा। ये जो जीनस का नाम है ये तो चेंज हो गया, बट स्पीसीज का नाम ICBN international code of botanical nomenclature के अकॉर्डिंग इसको रिटेन करना पड़ता है जब भी किसी जीनस को शिफ्ट करते हैं एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप में, और अस्टिलाजिनाइडिया वायरेंस को विलोसिक्लेवा वायरेंस के नाम से जाना जाता है। इस फोटोग्राफ में क्लमाइडोस्पोर्स को देख सकते हैं, छोटे-छोटे क्लमाइडोस्पोर्स हैं, ये मेच्योर क्लमाइडोस्पोर्स हैं। इसके बारे में भी आगे और हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल जब कोनिडिया बनती है अस्टिलाजिनाइडिया वायरेंस की तो वो एलिप्टिकल होती है इस तरह से, measuring three to five micrometer in diameter, elliptical होती है। बट जैसे जैसे ये मेच्योर होते जाते हैं इनका शेप राउंड हो जाता है और फिर इसमें छोटे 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 माइन्यूट कांटे के जैसे स्पाइन डेवलप हो जाते हैं, इसीलिए इनकी जो, इनके जो क्लमाइडोस्पोर्स हैं वो स्पाइनुलेट होते हैं। और बाद में ये जो स्मट बॉल है, स्मट बॉल में स्क्लेरोशिया डेवलप हो जाती है। Sclerotia is the fruiting body, और स्क्लेरोशिया को हम यहाँ देख सकते हैं। Let me erase all the ink. This is the single grain. ये एक सिंगल ग्रेन है, इसमें पुराना ग्रेन वाला पोर्शन है। और अगर हम इस को हाईलाइट करें ब्लैक कलर से, this is the sclerotia, horseshoe के जैसा, जैसे घोड़े की नाल होती है उसी के जैसी स्क्लेरोशिया एक या दो यूजुअली बनती है और ये रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर है जिसके बारे में हम आगे जब इसकी डिजीज साइकिल को डिस्कस करेंगे तब इसके बारे में हम और डिटेल में देखेंगे। तो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर में जो ड्यूटेरोमाइकोटिना का है, सेकेंडरी साइकिल जैसे चलती है, वो ये क्लमाइडोस्पोर्स हैं। And if you talk about the resistant structure जो एक सीजन से दूसरे सीजन में जाता है, तो ये हॉर्सशू शेप्ड स्क्लेरोशिया है। Sclerotia are the fruiting body. फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है डिजीज साइकिल एनुअल रिकरेंस, कैसे ये एक सीजन से दूसरे सीजन में डिजीज परपिचुएट करती है। The disease is soil as well as seed borne. Soil borne भी है, सीड बॉर्न भी है। सीड बॉर्न इसलिए है कि कोई अगर rice ग्रेन इन्फेक्टेड है उसको आपने स्टोर कर लिया, किसान ने स्टोर कर लिया, नेक्स्ट सीजन में जब भी उसको इसकी बुआई होगी अल्टीमेटली मॉइस्चर पाएगा, जर्मिनेट करेगी, जर्मिनेट करेगा और जर्मिनेट करने के बाद फंगस फिर एंटर कर जाएगा धान में और फाइनली डिजीज़ हो जाएगी। और सॉइल बॉर्न इसलिए है, इसके जो स्पोर्स होते हैं या इसकी जो स्क्लेरोशिया है वो जब भी इसकी थ्रेशिंग होती है, कटाई होती है, मड़ाई होती है, इस फोटोग्राफ में आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल क्लाउडी क्लाउडी स्ट्रक्चर है, कंबाइंड मशीन है हार्वेस्टर, और जब ये इन्फेक्टेड फील्ड में कटाई करती है तो पूरा क्लाउड के जैसा उड़ता है। एक्चुअली ये क्लमाइडोस्पोर्स होते हैं और उसके साथ साथ जो इसकी स्क्लेरोशियम होती है वो पीछे यहाँ से जहाँ से डेब्रिस गिरता है, इस डेब्रिस से इजेक्टेड हो जाते हैं बाहर की तरफ यहाँ, और सॉइल में पड़े हुए होते हैं। जब नेक्स्ट सीजन में फिर फेवरेबल कंडीशन होगी, सूटेबल होस्ट मिलेगा, धान की खेती स्टार्ट होगी तो स्क्लेरोशिया जर्मिनेट करेगी, जिसको हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो डिजीज़ दोनों ही है, सीड बॉन्ड भी है और सॉइल बॉन्ड भी है। This is the detail of disease cycle. इसमें दोनों ही एस्पेक्ट को, एसेक्सुअल साइकिल और सेक्सुअल साइकिल दोनों को ही डिस्कस किया गया है। शुरुआत में ये हेल्दी प्लांट है, हेल्दी प्लांट में इन्फेक्शन होगा, रूट के थ्रू इन्फेक्शन होगा, फाइनली जो माइसीलियम है वो एंटर कर जाएगी पैनिकल में rice के, और यहाँ पे फिर जो हेल्दी ग्रेन है उसको कन्वर्ट कर देगी स्मट बॉल में। अब उसी पर्टिकुलर सीजन में स्मट बॉल में जो क्लमाइडोस्पोर्स हैं वो क्लमाइडोस्पोर हवा की वजह से या फिर रेन की स्प्लैश की वजह से ये उड़ेंगे और उड़ के हेल्दी प्लांट के ऊपर जाएंगे या सॉइल के सबस्ट्रेटम पे गिरेंगे, वहाँ से फिर जर्मिनेशन होगा और अल्टीमेटली उसी सीज़न में जो हेल्दी प्लांट है वो भी इन्फेक्टेड हो जाएगा और इस तरह से जो सेकेंडरी साइकिल है वो चलती रहेगी। और जब सीज़न का एंड होना होता है तो इसके पहले हमने फोटोग्राफ में दिखाया, उसमें हॉर्सशू से स्क्लेरोशिया बनती हैं, स्क्लेरोशिया फिर एस्कोस्ट्रोमा में जर्मिनेट करेगा और एस्कोस्ट्रोमा के चारों तरफ पेरीफेरी पे छोटी-छोटी माइन्यूट पेरीथीसियम होती हैं, पेरीथीसियम में फिर एस्कस बनते हैं परफेक्ट स्टेज, और इसमें जो स्पोर्स बनते हैं वो फिलीफॉर्म एस्कोस्पोर्स होते हैं। एस्कोस्पोर फाइनली जर्मिनेट करेंगे, जर्मिनेट करके हेल्दी प्लांट को इन्फेक्ट करेंगे। इस तरह से अगर हम इस false smut of rice की बात करें तो ये डिजीज़ मोनोसाइक्लिक भी है और पॉलीसाइक्लिक भी है। मोनोसाइक्लिक और पॉलीसाइक्लिक के बारे में एक और दूसरे लेक्चर में कवर किया है, उसको भी आप ज़रूर देखें। मोनोसाइक्लिक डिजीजेज शॉर्ट में बता दूं तो मोनोसाइक्लिक डिजीजेज वो होती हैं जो एक सीज़न में एक ही बार कंप्लीट होती हैं, और पॉलीसाइक्लिक डिजीजेज वो होती हैं जो एक ही सीज़न में कई बार इन्फेक्शन उनका रिपीट हो, उसको पॉलीसाइक्लिक डिजीज़ या कंपाउंड इंटरेस्ट डिजीज़ बोलते हैं। तो as far as this particular disease false smut of rice is concern, ये पॉलीसाइक्लिक डिजीज़ है क्योंकि एक ही सीज़न में कई बार ये डिजीज़ साइकिल हो सकती है। फिर आगे चलते हैं इसके कंट्रोल मेजर की तरफ। तो सबसे आसान तरीका ये है कि प्लांटेशन थोड़ा सा अर्ली हो। अर्ली प्लांटेशन अगर होगा तो जो सीज़न के एंड में मॉइस्चर है उसकी क्वांटिटी कम मिलेगी, क्योंकि सर्दी का मौसम आने के पहले ही इसकी कटाई हो जाएगी और जो इंटेंसिटी है वो कम हो जाएगी। और अगर हम केमिकल ट्रीटमेंट की बात करें तो कार्बेंडाजिम आसानी से अवेलेबल है। कार्बेंडाजिम को दो ग्राम पर किलोग्राम सीड के हिसाब से अगर हम ट्रीट कर दें तो अगर सीड में पहले से इन्फेक्शन है फंगस का तो वो रिमूव हो जाएगा। अल्टीमेटली हमारी सीड जो है वो काफ़ी हद तक सेफ हो जाएंगी और डिजीज़ की सीवियरिटी कम हो जाएगी और इन्फेक्शन भी कम हो जाएगा। As far as fertilization is concern, धान के खेत में किसान क्या करते हैं, ज़्यादा नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र डाल देते हैं, ओवरडोज कर देते हैं इस चक्कर में कि हमारा पौधा ज़्यादा हरा भरा रहेगा। लेकिन ये याद रखने की ज़रूरत है, याद रखने की बात है कि ज़रूरत से ज़्यादा नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र डालेंगे तो कहीं ना कहीं वो ज़्यादा घना हो जाएगा, वेंटिलेशन प्रॉपर नहीं होगा और अल्टीमेटली ह्यूमिड कंडीशन ज़्यादा हो जाएगी और ये सारी कंडीशन फंगस के स्प्रेड को, फंगस के परपेचुएशन को, उसके जर्मिनेशन को, उसके रिप्रोडक्शन को फेवर करती हैं। तो सबसे बेहतर सलाह ये है कि नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र उतना ही डाला जाए जितनी उसकी ज़रूरत हो। उसके लिए मैच कार्ड आता है, मैच कार्ड में अलग-अलग कलर्स होते हैं, उसको किसान यूज़ कर सकते हैं एक्सेस नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र से बचने के लिए। फिर spray of mancozeb, carbendazim as well as copper oxychloride, तीनों का कॉम्बिनेशन या तीनों में से कोई एक जब धान में फ्लावरिंग होनी हो उसके दस दिन के पहले आसानी से इसको इसका छिड़काव कर सकते हैं। इसका छिड़काव करने से होगा क्या, जो कोनिडिया हैं वो सारी की सारी जर्मिनेट नहीं कर पाएंगी और इसका असर अगर लीफ के ऊपर पड़ा रहेगा, ग्रेन के ऊपर पड़ा रहेगा तो सेकेंडरी इन्फेक्शन भी नहीं हो पाएगा। और जो last but not least method है, stubble should be removed from the field and burn. As far as government policy is concern, जो स्टबल है या जो धान का पुअरा है या पराली है उसको जलाना एक तरह से गैर कानूनी है, लेकिन हम उसको उस फील्ड से, पर्टिकुलर फील्ड से रिमूव करके कहीं और इकट्ठा ले जा करके जला सकते हैं, जिससे स्क्लेरोशिया अगर उस स्टबल में या पराली में बची हुई है तो वो ख़त्म हो जाए। तो ये सारी टेक्निक्स हैं, ये सारी मेजर्स हैं जिसको फॉलो करके, जिसको अडाप्ट करके false smut of rice को कंट्रोल किया जा सकता है। This was uh, all about the false smut of rice. Now we are going to proceed towards the uh, second disease of this uh, particular lecture, which is brown spot of rice. Brown spot of rice is caused by Helminthosporium oryzae. Helminthosporium again Deuteromycotina को बिलोंग करता है, मोनिलियल्स और डेमाटियसी ग्रुप को, बट इसकी जो परफेक्ट स्टेज है बाद में इसको डिस्कवर किया गया और फाइनली इसको फिर ट्रांसफर कर दिया गया, इसकी इसको प्लेस कर दिया गया इसकी ओरिजिनल पोजीशन पे, जिसको हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम सिम्टम के बारे में बात कर लेते हैं। सिम्टम बहुत ही कॉमन है।
और बहुत ही आसान सिम्टम है इसको आइडेंटिफाई करना। Typical brown to greyish coloured spot appear on the aerial part of the rice including coleoptile, leaf sheath, leaf blade as well as glumes. Glume कहते हैं फ्लोरल, फ्लोरल पार्ट को जिसमें ग्रेन बनता है धान का। तो यहाँ पे आप फोटोग्राफ में आसानी से देख सकते हैं, इसकी भी जो एक लाइव वीडियो है वो कवर किया हुआ है, इस चैनल पे अवेलेबल है, आप उसको ज़रूर देखें। जो इसका सिम्टम नज़र आता है स्पॉट के फॉर्म में आता है, जिसमें जो मार्जिन होती है वो ब्राउन कलर की होती है और जो सेंटर है वो ग्रे कलर का होता है। इससे आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। The spots are ellipsoidal to oval, most of the time ये एलिप्सॉइडल होते हैं, इस तरह से होते हैं, but some time it may be oval. Severe case में जब ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है तो ग्रेन में भी इन्फेक्शन हो जाता है और ग्रेन जो अपना ब्राइट कलर है उसको लूज़ कर देते हैं और श्रिवेल्ड हो जाते हैं, श्रिंक कर जाते हैं, जिनको हम पेकी rice कहते हैं। ये भी एक सिम्टम है, सीवियर कंडीशन में होता है। अब हम बात कर लें इसके काजल ऑर्गेनिज्म के बारे में, तो अगेन ये डिजीज़ फंगल फंगल डिजीज़ है, फंगल पैथोजन की वजह से होता है, जिसके कई नाम हैं, कई सिनोनिम्स हैं, हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी, बाइपोलैरिस ओराइजी, ड्रेशलेरा ओराइजी, ये सारे ही इसके नाम हैं, बट हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी के नाम से ये ज़्यादा फेमस है, तो हम हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी के नाम से ही इस लेक्चर में बार बार पढ़ेंगे। मोनिलियल्स डेमाटिएसी को ड्यूटेरोमाइकोटिना को बिलोंग करता है, क्योंकि कोनिडिया की बात हम कर रहे हैं। और ये जो फंगस है वो intercellularly as well as intracellularly, inter का मतलब है दो सेल के बीच में और इंट्रा का मतलब है विद इन द सेल, इसकी ग्रोथ होती है, सेल को पेनिट्रेट भी कर जाता है। कोनिडिया की फोटोग्राफ यहाँ लगी हुई है, माइकोबैंक डॉट ओ आर जी से फोटोग्राफ ली हुई है। ड्रेस्क्लेरा ओराइजी के नाम से ये फोटोग्राफ अवेलेबल है, इसको आप आसानी से एक्सेस कर सकते हैं माइकोबैंक पे। कोनिडिया की अगर हम बात करें तो these are curved, टेढ़ी हैं, यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं, ये कर्व्ड होती हैं, एलिप्टिकल होती हैं और इसमें छः से लेकर के चौदह तक स्यूडोसेप्टेट होते हैं, छोटे-छोटे अलग-अलग इसमें सेल्स हैं और ये स्यूडोसेप्टा है, छः से लेकर चौदह स्यूडोसेप्टा होता है और बेस पे इसके हिलम होता है, हिलम जहाँ पे ये कोनिडियोफोर से या पेरेंट माइसीलियम से ज्वाइंट होती है, इसको हिलम बोलते हैं। बाद में जब इसकी परफेक्ट स्टेज को डिस्कवर किया गया, इसके टीलोमार्फ को, इसको परफेक्ट स्टेज कहते हैं, तो फाइनली इसको कॉकिलोबोलस मियाबियनस में शिफ्ट कर दिया गया। मियाबे साइंटिस्ट थे माइकोलॉजी plant pathology के, इनके नाम पे कॉकिलोबोलस मियाबियनस नाम दिया गया और इसको एस्कोमाइकोटिना में शिफ्ट कर दिया गया। अब बात कर लेते हैं डिजीज साइकिल की, एनुअल रिकरेंस की। Disease is both seed as well as soil borne, seed से भी होती है, सॉइल से भी होती है। Pathogen survive in the plant debris, जो rice का कूड़ा करकट है, बचा हुआ पराली है, उसमें सर्वाइव करता है। और उसके अलावा जो rice का ग्रेन है, rice के जो एंडोस्पर्म है, एंडोस्पर्म और आउटर वॉल के बीच में भी फंगस की माइसीलिया आसानी से सर्वाइव करती है डॉर्मेंट कंडीशन में। तो ये इस तरह से सीड बॉन्ड हो जाएगी और अगर डेब्रिस में है तो सॉइल बॉन्ड हो जाएगी।
और ये दोनों ही कंडीशन में प्राइमरी इन्फेक्शन नए सीज़न में इन्फेक्शन को स्टार्ट करते हैं। और जो सेकेंडरी इन्फेक्शन है वो एयर बॉर्न होता है। कोनिडिया इसमें ढेर सारी बनती हैं। इसके पहले जो हमने देखा ये सारी कोनिडिया हैं। कोनिडिया बनेंगी, उड़ेंगी, हेल्दी प्लांट के ऊपर जाएंगी और उनको उनमें इन्फेक्शन हो जाएगा। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो डिजीज़ पॉलीसाइक्लिक है, मतलब एक ही सीज़न में कई बार डिजीज़ साइकिल कंप्लीट हो जाती है, सेकेंडरी साइकिल। फिर कंट्रोल मेजर की अगर हम बात करें तो disease is soil as well as seed borne pathogen चार साल तक ग्रेन में, इन्फेक्टेड ग्रेन में चार साल तक सर्वाइव कर सकता है और अगर इन्फेक्टेड ग्रेन की बुआई हो तो अगेन डिजीज़ प्राइमरी इन्फेक्शन हो जाएगी, डिजीज़ हो जाएगी। तो सबसे पहले करना क्या है, जो फील्ड है उसमें जितने भी डेब्रिस हैं, जितनी भी पराली है उसको डिस्ट्रॉय कर देना है ताकि जो फील्ड है वो फंगस फ्री हो जाए। और ऐसी सीड का इस्तेमाल करें जो सर्टिफाइड हो और डिजीज़ फ्री हो। किसान यूजुअली करते क्या हैं, अपने आसपास में देखते हैं और जिसमें देखते हैं कि अच्छी पैदावार हो रही है उसकी सीड को रख लेते हैं, नेक्स्ट सीज़न में उसकी सोविंग करते हैं। बट याद रखने की चीज़, यहाँ पे गौर करने की बात यह है कि हो सकता है उसमें इन्फेक्शन हो और डिजीज़ हो जाए। तो farmers are advised not to use these type of seed जिसके बारे में हमें पता ना हो। हम डिजीज़ फ्री और सर्टिफाइड सीड का इस्तेमाल करें जो कि मार्केट में अवेलेबल है। और डिजीज़ को रोकने के लिए फंजीसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कार्बा कार्बेंडाजिम है, प्रोपिकोनाजोल और एजोस्ट्रोबिन, ये सारे फंजीसाइड मार्केट में अवेलेबल हैं। इनका छिड़काव करके आसानी से डिजीज़ से पौधे को बचाया जा सकता है। और उसके अलावा रेजिस्टेंट वैरायटीज़ भी अवेलेबल हैं धान की, जिनको अगर हम जिनकी हम बुआई करें तो इस डिजीज़ से छुटकारा मिल सकता है। एक जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है brown spot disease of rice की, वो है ग्रेट बंगाल फेमिन। उन्नीस में ब्रिटिश इंडिया का दौर था और सेकेंड वर्ल्ड वार का टाइम था। अगर हम बात करें बंगाल की या बंगाल और जो उसके आसपास उड़ीसा वाला एरिया है इंडिया में, तो वहाँ पे पूरा का पूरा वेटलैंड एरिया है। Most of the area is wetland जो वाटर से सैचुरेटेड होता है और वहाँ पे धान की खेती होती है। धान की खेती बहुत ज़्यादा होती है। आज के दौर में अगर हम देखें तो ट्रांसपोर्टेशन है और किसी पर्टिकुलर क्रॉप की खेती जहाँ नहीं होती है वहाँ भी पहुँच जाता है। बट उन्नीस में अगर हम ब्रिटिश इंडिया की बात बात करें तो ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी इतनी अच्छी नहीं थी और जहाँ जिस जगह पे जो क्रॉप होती थी मोस्ट ऑफ the people उसी को कंज्यूम करते थे, उसी पे डिपेंडेंसी हुआ करती थी। तो बंगाल में उस टाइम पे rice पे पूरी डिपेंडेंसी थी। और 1942 की बात है, 1942 की, 1942 में जितने भी rice का के प्लांटेशन किए गए बंगाल और कलकत्ता के एरिया में, वहाँ पे क्या हुआ, इस पर्टिकुलर डिजीज़ का इन्फेक्शन हो गया और इस डिजीज़ ने इतनी भयंकर तबाही मचाई कि सारी की सारी क्रॉप सारी की सारी क्रॉप इन्फेक्टेड हो गई और प्रोडक्टिविटी ज़ीरो हो गई। उस टाइम पे हालत ये हुई कि भुखमरी पड़ गई, क्योंकि जो स्टेपल फूड था, जो बेसिक ज़रूरत थी वो rice ही थी। सारा का सारा rice 1942 में इन्फेक्टेड इन्फेक्शन की वजह से ख़राब हो गया। और उन्नीस में 1943 की बात है, 2.123 मिलियन मतलब 30 लाख तक लोग मर गए और ये रिकॉर्डेड है।
ऑफ रिकॉर्ड कितने लोग मरे होंगे इसका आइडिया लगाना मुश्किल है। और ये जो फोटोग्राफ दिख रही है बहुत ही झकझोरने वाली फोटोग्राफ है, जिसने भी इस फोटोग्राफ को खींचा है स्टेटमैन न्यूज़पेपर ने इसको पब्लिश किया हुआ था और ये पब्लिश हुआ है 22 अगस्त उन्नीस को। बाद में फिर इसको रिप्रोड्यूस किया गया एक कंक्वेस्ट में, और जिसका टाइटल दिया गया, लंदन में कंक्वेस्ट हुआ जिसमें इसको रिप्रोड्यूस किया गया, इसका टाइटल दिया गया dead or dying children in a Calcutta street. Photograph live तो नहीं है, लेकिन ये इसमें आसानी से समझा जा सकता है कि हमारे हिसाब से तो लगता है कि ये वाला बच्चा तो डेड हो चुका है और इसमें थोड़ी सी लाइफ बची है, इसीलिए इसमें लिखा हुआ है डेड आर डाइंग चिल्ड्रन। ये फोटोग्राफ रिप्रेजेंट करती है, विकीपीडिया पे अवेलेबल है। फॉर द फर्स्ट टाइम ये 22 अगस्त उन्नीस को स्टेटमैन न्यूज़पेपर ने पब्लिश किया था। इस फोटो को देख के अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये जो ग्रेट बंगाल फेमिन है उन्नीस में कितनी भयंकर तबाही इसने मचाई होगी। और इसी को, इसी की रिपोर्ट को पद्मनाभन ने 1973 में पब्लिश किया। उन्होंने ये लिखा हुआ था, nothing as devastating as Bengal epiphytotic of 1942 has been recorded in the plant pathological literature. Plant pathology के लिटरेचर में इस ग्रेट बंगाल फेमिन के जैसी अब तक कोई भी एपीफाइटोटिक, कोई भी महामारी प्लांट के केस में रिकॉर्ड नहीं की गई है। तो ये है इसका हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस और इसीलिए इसको हमेशा याद किया जाता है plant pathology के लिटरेचर में। बहुत भयंकर तबाही मचाई थी। इसके पहले भी और भी एपीफाइटोटिक हुई है, फेमिन हुई है, लेकिन ये मोस्ट डिस्ट्रक्टिव था जिसमें लगभग 30 लाख लोग मर गए थे। तो इस लेक्चर में बस इतना ही। ये कुछ यूज़फुल रिसोर्सेज की लिंक है जिसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया, आसानी से इसको आप एक्सेस कर सकते हैं। plant pathology के इस लेक्चर से जुड़ने के लिए थैंक यू.